Hello everyone, I am Sarita Srivastava from Mahatma Gandhi Shikshan Sansthan. Now I am going to teach Hindi standard fourth. बच्चों, आज मैं आपको आपके पाठ्य पुस्तक से पाठ बारह पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका शीर्षक है माँ। यह है Kavita. माँ हमारी पहली गुरु होती हैं बच्चों। कोई भी चीज़ किसी भी चीज़ की शिक्षा, बोलना हो, चलना हो, लिखना हो, पढ़ना हो, ये सारा ज्ञान हमें सबसे पहले माँ से मिलता है। इसलिए माँ हमारे लिए सबसे पहली गुरु मानी जाती हैं और माँ का स्थान कोई नहीं ले सकता है। वह पूरे परिवार की देखभाल करते रहती है। तो बच्चों, आज हम इसी माँ पर आधारित इस Kavita को पढ़ेंगे कि माँ के कितने रूप होते हैं, माँ कैसी होती हैं। तो आओ हम Kavita का पाठ करते हैं। माँ की बात बताऊँ तुमको, उनके रूप दिखाऊं तुमको। इस Kavita के कवि हैं अक्षय कुमार दीक्षित। वे कह रहे हैं कि माँ की बात बताऊँ तुमको, उनके रूप दिखाऊं तुमको। रूप का मतलब होता है बच्चों आकार प्रकार। कवि कह रहा है कि मैं आज आपको माँ के बारे में बता रहा हूँ और उनके रूप यानी कि उनका जो आकार है, प्रकार है, उसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। माँ का रूप नहीं है एक, माँ के तो हैं रूप अनेक। अनेक का मतलब होता है कई, यानी माँ सिर्फ एक ही रूप में नहीं होती है, माँ के अनेकों रूप, कई रूप होते हैं। पापा संग घर बार चलाए, मेहनत करके पैसा लाए। पापा बाहर से कमा कर लाते हैं, काम करके लाते हैं, जो भी पैसा लाते हैं उससे मिलकर माँ जो होती है वह घर को अच्छे से देख देखभाल करती है, घर का सारा जिम्मेवारी वह निभाती है। अच्छी अच्छी बात सिखाएँ, माँ तब टीचर जी बन जाए। जब माँ हम बच्चों को अच्छी अच्छी बातें सिखाती हैं, संस्कार की बातें सिखाती हैं, नैतिकता की बातें सिखाती हैं, तब वो हमारे लिए एक शिक्षक बन जाती हैं। संग मेरे जब खेले खेलने जाए, तब माँ हमजोली बन जाए। अगर हमें कोई सहपाठी हमें कोई साथी नहीं मिलता है खेलने वाला, माँ बाहर नहीं अगर जाने देती हैं सुरक्षा के कारण, तो वह माँ हमारे साथ खेलने भी लगती हैं, तरह तरह का खेल हमारे साथ खेलने लगती हैं और उस समय वह हमारे लिए हमारे दोस्त की तरह हो जाती हैं। हमजोली मतलब हमारे साथ मिलजुल कर रहने वाला रहता है, खेलता है, उसे हम हमजोली कहते हैं। तो वह हमारे साथ हमजोली की तरह बन जाती हैं, हमारे दोस्त बन जाती हैं। जब माँ खेती करने जाए, बन किसान वह भूख मिटाए।
माँ खेतों में भी काम कर सकती हैं, करती हैं। जब वह माँ माँ खेतों में जब काम करने जाती हैं तो उनका रूप किसान की तरह हो जाता है और किसान बनकर वह लोगों का भूख मिटाती हैं, खेतों से अन्न उपजाती हैं, जिससे लोगों का भूख मिटता है। शाम को जब वह मुझे पढ़ाए, मेरी सहपाठी बन जाए। शाम को जब वह मुझे पढ़ाए, मेरी सहपाठी बन जाए। सहपाठी का मतलब होता है बच्चों साथ पढ़ने वाला, यानी हम कोई चीज़ का डिस्कस अगर हमारे विद्यालय में हम पढ़ने जाते हैं और किसी दिन कोई क्लास मिस हो जाता है या फिर हम अगर एब्सेंट हो जाते हैं, नहीं जाते हैं, तो हम अपने सहपाठी से पूछते हैं कि बताओ इसका उत्तर क्या होगा, आज ये इस क्लास में क्या समझाए। तो उस समय माँ उसी तरह रूप से हमें उन सारे गृह कार्य को समझाती हैं, करवाती हैं, तो उस समय वह मेरी सहपाठी हो जाती हैं। माँ के रूप अनेकों न्यारे, न्यारे का मतलब होता है बच्चों अनोखे, बतलाएँ कैसे हम सारे। अब कवि कहता है कि माँ के रूप तो अनेकों हैं, अनोखे हैं, हम उसके सारे रूपों को कैसे समझा सकते हैं, हम हम समझाने में असमर्थ हैं। कवि कहता है कि हम उनके अनेकों रूपों को समझाने में असमर्थ हैं। आप देखते हो कि माँ एक औरत होती है और औरत के कितने रूप होते हैं। कभी माँ माँ है, किसी की बहन है, किसी की बहू है, किसी की बेटी है, किसी की भाभी है, किसी की बुआ हो जाती है। वही एक औरत हर रूप में हमें दिखाई देती हैं। इसलिए एक औरत का सम्मान भी करना चाहिए और माँ तो फिर माँ होती है, माँ के जैसा कोई नहीं होता है बच्चों। इसलिए हमें हमेशा अपनी माँ का कद्र करना चाहिए, माँ के हर इच्छा की पूर्ति करना हम बच्चों का कर्तव्य होना चाहिए बच्चों। तो आप हमेशा अपनी माँ का आ, की भावनाओं का ख्याल रखेंगे, उसे हमेशा सम्मानित करेंगे। ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे आपकी माँ के दिए हुए संस्कार को कभी ठेस पहुँचे। धन्यवाद।